निम्नलिखित में भागफल और शेष निकालें। पहला प्रश्न है सत्तर भागा दस, यानी सत्तर को दस से भाग देना है, ठीक है। तो दस से सत्तर को भाग देंगे तो दस सत्तर कितना होता है, सत्तर। तो देखिए सत्तर में से सत्तर घटाएंगे तो शून्य आएगा, तो यहाँ पे हम इस तरह कर देंगे, यानी कुछ नहीं बचा, शून्य बचा है सिर्फ, ठीक है। तो ये हो गया भागफल। तो हम लिखेंगे भागफल बराबर सात। यहाँ पे जो रहता है उसको भागफल कहते हैं और जो नीचे आता है उसको शेष। तो शेष बराबर कितना हो गया, शून्य। जब कुछ नहीं बचा तो शेष क्या हो गया, शून्य, ठीक है। तो भागफल सात और शेष शून्य। अब देखिए दूसरा, दूसरा में है एक सौ बीस भागा दस, एक सौ बीस को दस से भाग देना है, तो दस से एक सौ बीस को भाग देंगे तो एक बार में लगाएंगे तो यहाँ पे दस लिखेंगे, ठीक है। अब बारह में से दस को घटाएंगे तो दो आएगा और ये कट गया, एक में से एक गया शून्य, तो इसको काट देंगे। अब देखिए इस शून्य को उतारेंगे तो अब दस दूनी कितना होता है, बीस। अब इसको काट देंगे तो इसका उत्तर कितना हो गया, यानी भागफल बारह और शेष कुछ नहीं बचा क्योंकि बीस में से बीस गया शून्य, ठीक है। तो भागफल बारह, तो लिखेंगे हम भागफल बराबर बारह कॉमा शेष बराबर शून्य। शेष कितना आ गया, शून्य। तीसरा, तीन में है चार सौ को भाग देना है किससे, सौ से। तो हम सौ इस तरह से लिख लेंगे, यानी सौ से चार सौ को भाग देना है। तो सौ से चार, सौ से चार को गुना करेंगे तो चार सौ आएगा। तो भागफल बराबर कितना आ गया, चार कॉमा शेष बराबर शून्य। भागफल बराबर चार, शेष बराबर शून्य।
चार, प्रश्न चार, सात सौ को भाग देना है सौ से, तो सौ से सात सौ को भाग देंगे तो सौ से देखिए सौ सते सात सौ होता है, सात बार में लगेगा, तो कितना आ गया भागफल सात और शेषफल कुछ नहीं बचा यानी शून्य। तो लिखेंगे भागफल बराबर सात कॉमा शेष बराबर शून्य। तो भागफल आ गया सात और शेष आ गया शून्य। प्रश्न पाँच, पाँच में आठ हजार भागा एक हजार, आठ हजार भागा एक हजार, तो एक हजार से आठ हजार को भाग देंगे तो आठ बार में लगेगा, एक हजार आठ ही आठ हजार यानी एक हजार से आठ बार में गुना करेंगे तब आठ हजार आएगा। तो देखिए भागफल कितना आ गया आठ और शेष कुछ नहीं बचा यानी शून्य। तो लिखेंगे भागफल बराबर आठ कॉमा शेष बराबर शून्य, भागफल आठ शेष शून्य। छः में है बारह हजार भागा एक हजार, बारह हजार को एक हजार से भाग देना है तो हम लिखेंगे एक हजार, इस तरह से लिख लेंगे, ठीक है। तो पहले एक बार में लगाएंगे, देखिए तो एक हजार दो सौ एक बार में एक हजार से लगाएंगे, ठीक है। तो कितना आएगा दो सौ, यानी एक हजार से पहले हम एक हजार दो सौ यानी बारह सौ को लगाएंगे एक बार में, तो एक हजार लिखेंगे यहाँ पे। अब बारह सौ में एक हजार घटाएंगे तो दो सौ आएगा और एक में से गया शून्य। अब इस शून्य को उतारेंगे ऊपर से, क्योंकि दो सौ तो लगेगा नहीं एक हज़ार से, तो ये शून्य को यहाँ पे लिखेंगे। तो देखिए एक हज़ार दूना दो हज़ार, तो ये आ गया भागफल कितना आ गया, भागफल बराबर बारह कॉमा शेष बराबर शून्य, भागफल बारह शेष शून्य।
प्रश्न सात, प्रश्न सात में है पचासी को दस से भाग देना है, तो दस से कितना बार में लग गया, दस अठी अस्सी, कितना आ गया देखिए, पचासी में से अस्सी को घटाएंगे तो पाँच और आठ में से आठ गया शून्य, यानी पाँच आ गया। तो भागफल कितना आ गया यहाँ पे, भागफल बराबर आठ कॉमा शेष बराबर, देखिए शेष कितना आया, पाँच आया, क्योंकि पचासी में से अस्सी को घटाएंगे तो पाँच आएगा, ठीक है, पाँच में से शून्य गया पाँच, आठ में से आठ गया शून्य, यानी पाँच आया शेष। तो भागफल आठ शेष पाँच। प्रश्न आठ, एक सौ पैंतीस भागा दस, यानी दस से एक सौ पैंतीस को भाग देना है, तो एक बार में दस, तेरह में से दस को घटाएंगे तो तीन में से शून्य गया तीन, एक में से एक गया शून्य, यानी तेरह में से दस गया तो तीन आएगा। अब पाँच को उतारेंगे तो दस तिया तीस, तो पाँच में से शून्य गया पाँच, तो कितना आ गया भागफल तेरह और शेष पाँच। भागफल तेरह लिखेंगे, भागफल बराबर तेरह कौमा शेष बराबर पाँच, भागफल तेरह और शेष पाँच आ गया यहाँ पे। प्रश्न नौ, नौ में है दो हज़ार चार सौ चौंसठ, दो हज़ार चार सौ चौंसठ भागा दस, तो दस से दो हज़ार चार सौ चौंसठ को भाग देना है, तो दस से देखिए दस दूनी बीस, दस दूनी बीस, चार में से शून्य गया चार, दो में से दो गया शून्य, चार आ गया। देखिए चौबीस में से बीस घटाएंगे तो चार, अब छः को उतारेंगे, ठीक है, इसके बाद छः है तो छः उतारेंगे। अब दस चौक चालीस, छः में से शून्य गया छः, चार में से चार गया शून्य, छः आ गया। अब चार को उतारेंगे, ठीक है, देखिए ये चार को उतारेंगे तो चार यहाँ पे लिखेंगे, दस छक साठ लगेगा अब, क्योंकि दस सत्ते सत्तर होता है जो कि ज़्यादा हो जाएगा। तो चौंसठ में से साठ गया तो चार आएगा, चार में शून्य गया चार, छः में से छः गया शून्य, यानी कितना आ गया इसका भागफल दो सौ छियालीस, शेष चार। तो हम लिख देंगे यहाँ पे भागफल बराबर दो सौ छियालीस कॉमा शेष बराबर चार। प्रश्न दस, दस में है सत्ताईस हजार आठ सौ चौरानवे भागा दस, सत्ताईस हजार आठ सौ चौरानवे भागा दस, तो दस से भाग देंगे सत्ताईस हजार आठ सौ चौरानवे को। तो देखिए पहले सत्ताईस को लगाएंगे तो दस दूना बीस, कितना आएगा घट के सात आएगा, सात में शून्य गया सात, दो में से दो गया शून्य। अब आठ को उतारेंगे तो दस सत्ते सत्तर लगेगा, क्योंकि दस अट्ठी अस्सी हो जाता है जो कि ज़्यादा हो जाएगा। तो आठ में से शून्य गया आठ, सात में से सात गया शून्य, आठ आया। अब नौ को उतारेंगे यहाँ पे, तो अब देखिए यहाँ पे भी आठ बार में लगेगा, दस अठी अस्सी, नौ में शून्य गया नौ। अब चार को उतारेंगे तो दस नमा नब्बे, चार में शून्य गया चार, तो यहाँ पे इसका कितना आ गया भागफल आ गया दो हज़ार सात सौ नवासी और शेषफल ये शेष चार, या शेषफल बोलें या शेष, दोनों एक ही चीज़ है। तो लिखेंगे भागफल बराबर दो हज़ार सात सौ नवासी कॉमा शेष बराबर चार। भागफल कितना आ गया दो हज़ार सात सौ नवासी और शेष चार। तो इस तरह से हम इसको भी हल कर लेंगे। ग्यारह, ग्यारह में दो हज़ार पाँच भागा दस, दो हज़ार पाँच भागा दस, तो दस से भाग देंगे दो हज़ार पाँच को, तो दस दूना बीस, देखिए दो बार में लगाएंगे तो यहाँ पे कुछ नहीं आया। अब शून्य उतारेंगे यहाँ पे, ठीक है, तो देखिए ऊपर से एक अंक उतारे नहीं लगा तो उसके बदले शून्य देंगे यहाँ पे, क्योंकि ऊपर से एक अंक उतारे और नहीं लगा क्योंकि शून्य है तो दस से तो लगेगा नहीं, तो इसीलिए यहाँ पे एक शून्य देंगे। अब देखिए पाँच भी उतारें यहाँ से तो पाँच भी देखिए नहीं लगेगा दस से, क्योंकि दस से छोटा हो जा रहा है, तो उसके बदले भी एक शून्य देंगे। तो इसका उत्तर आ गया, यानी भागफल, भागफल बराबर कितना हो गया दो सौ कॉमा शेष बराबर पाँच। भागफल आ गया दो सौ और शेष पाँच। तो देखिए पाँच यहाँ पे नहीं लगा तो ये शेष हो जाएगा, ठीक है, और दो सौ क्या हो गया भागफल। तो जो भी ऊपर से अंक उतरता है अगर नहीं लगता है दस से, यानी दस से देखिए छोटा है यानी भाजक हो गया दस, तो भाजक से शेष अगर छोटा है तो यानी भाजक से अगर छोटा रहेगा तो नहीं लगेगा, फिर अंत में क्या बन जाएगा ये शेषफल। तो पाँच क्या हो गया शेष, शून्य पाँच यानी पाँच हो गया शेष और भागफल हो गया दो सौ।